नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के घर में पार्टी को लेकर बवाल मचा हुआ है। जी हां, महाभारत की स्थिति उत्पन्न हो गई है, जहां कल तक अपने छोटे भाई के साथ खड़े रहने वाले उनके बड़े भाई थे, तो आज वहीं प्रोफेसर चंद्रशेखर के बड़े भाई BJP में शामिल होने जा रहे हैं, जिससे कई बड़े संकेत मिल रहे हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने आरजेडी को लेकर भी कई बड़ी बातें कह दी है, यानी कि आरजेडी नेताओं की अपने घर में ही भारी फूट हो गई है, जहां आरजेडी नेता अपने घर के ही लोगों को समेट नहीं पा रहे। दरअसल बिहार के शिक्षा मंत्री और मधेपुरा से राजद विधायक प्रोफेसर चंद्रशेखर प्रसाद यादव के घर में महाभारत शुरू हो गई है। कल तक हर संकट में अपने छोटे भाई चंद्रशेखर के साथ खड़े रहने वाले प्रोफेसर रामचंद्र प्रसाद यादव अब उनके खिलाफ रहेंगे। चंद्रशेखर के बड़े भाई आने वाले दिनों में BJP में शामिल होंगे। मधेपुरा में मीडिया से बात करते हुए प्रोफेसर रामचंद्र ने बताया कि एक, वो एक राष्ट्रवादी हैं और BJP की नीति से प्रभावित हैं। उन्होंने राजद और समाजवादी दलों पर आरक्षण के नाम पर ओबीसी समाज को गुमराह करने और ठगने का आरोप लगाया है। वहीं रामचरितमानस पर प्रोफेसर चंद्रशेखर के बयान को लेकर उन्होंने कहा कि तुलसीदास सामाजिक समरसता के प्रबल समर्थक रहे हैं। उन्होंने जो रामचरितमानस लिखी वो अवधी भाषा में लिखी, बिना उसे पढ़े समझे रामचरितमानस पर किसी तरह की टीका टिप्पणी उचित नहीं है। बता दें कि प्रोफेसर चंद्रशेखर ने रामचरितमानस को नफरती ग्रंथ बताया था। गौरतलब है कि आगामी चुनाव में क्या प्रोफेसर चंद्रशेखर के खिलाफ चुनाव लड़ सकते हैं, इस पर प्रोफेसर रामचंद्र यादव ने कहा कि ये कोई बड़ी बात नहीं है। कई लोग हैं जिसके परिवार के सदस्य अलग-अलग राजनीतिक दल में हैं। उन्होंने देश के वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन और माधव राव सिंधिया का भी उदाहरण दिया। उन्होंने कहा कि पार्टी चाहे तो वे जरूर चुनाव लड़ेंगे। संभावना जताई जा रही है कि आगामी 24 जून को मधुबनी में BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के कार्यक्रम में वो कमल थाम सकते हैं। बता दें कि बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के बड़े भाई प्रोफेसर रामचंद्र यादव दिल्ली विश्वविद्यालय के सत्यवती कॉलेज में इतिहास के प्रोफेसर थे। अब रिटायरमेंट के बाद वे मधेपुरा में रहकर अपनी राजनीतिक जमीन को तलाश रहे हैं। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में कोशी सहित मधेपुरा में अधिक से अधिक कमल खिलेगा। बिहार के शिक्षा मंत्री और आरजेडी के नेता प्रोफेसर चंद्रशेखर के बड़े भाई रामचंद्र प्रसाद यादव अब BJP में आने वाले 24 जून को संभावित तौर पर शामिल हो सकते हैं, जिसको लेकर कयासों का बाजार गर्म हो चुका है। इतना ही नहीं, रामचंद्र यादव ने यहां तक कह दिया कि कई ऐसे लोग हैं जो अपने ही परिवार के खिलाफ राजनीतिक पिच तैयार करते हैं और राजनीति की बात काफी अलग है। यानी कि दो भाई एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे के आमने सामने आने वाले दिनों में सियासत की चुनावी पिच पर नजर आने वाले हैं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।